समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सर, आज बहुत बड़ी जीत देखने को मिली मैनपुरी में, इतना अंदाज़ा नहीं लगाया जा रहा था, शायद ये लगाया जा रहा था कि कम होगी क्योंकि प्रशासन बहुत सख्त था।
मैनपुरी लोकसभा की जनता का मैं धन्यवाद और आभार प्रकट करना चाहता हूं। ये जीत मैनपुरी के मतदाताओं की सच्ची श्रद्धांजलि नेताजी के प्रति है। नेताजी ने यहाँ पर काम किया, यहाँ के लोगों के सुख दुख में रहे, उसी का परिणाम दिखाई दे रहा है कि नेताजी के न रहने पर नेताजी को याद कर करके एक एक वोट जनता ने डाला, जिसकी वजह से ऐतिहासिक जीत हुई है।
सर, एक सवाल ये था कि शिवपाल जी को पार्टी को आज आपने विलय कर लिया है, तो आज डिम्पल जी की जीत की खुशी में विलय हुई है क्या?
क्योंकि अगर आपको जानकारी होगी, जिस समय चाचा चुनाव लड़े थे साइकिल सिंबल पे, तो ये स्वाभाविक होता है सिंबल उसी को मिलता है जो उस पार्टी का सदस्य होता है। तो चाचा को सदस्य उसी समय बना दिया था जिस समय विधानसभा का चुनाव था। अब उनकी पार्टी भी विलय कर गई है, उनके कार्यकर्ता नेता भी साथ आ गए हैं। इससे समाजवादी पार्टी को ताकत मिलेगी, समाजवादी पार्टी और मजबूत होगी।
2024 को लेकर सर क्या उम्मीदें कर रहे हैं चाचा के साथ?
मैनपुरी की जनता ने जो परिणाम दिया है और इस लोकसभा का जो परिणाम आया है, खतौली का जो परिणाम आया है, उसने समाजवादी पार्टी के नेताओं को, कार्यकर्ताओं को एक नई ऊर्जा दी है और वहीं जनता को ये भरोसा भी हुआ है कि इसी तरह अगर चुनाव समाजवादी पार्टी लड़ेगी तो भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला भी कर लेंगे और भारतीय जनता पार्टी का सफाया भी होगा।
रामपुर लेकिन सकारात्मक नहीं रही सर।
आ, मुझे दुख है इस बात का कि प्रशासन ने ज़बरदस्ती समाजवादी पार्टी को हराया। इलेक्शन कमीशन से इतनी शिकायत होने के बाद भी इलेक्शन कमीशन ने कोई कार्रवाई नहीं की। रामपुर में बड़े पैमाने पर बेईमानी की है सरकार ने और भारतीय जनता पार्टी ने बूथ लूटे हैं, बेईमानी करके जीत हासिल की है। चुनाव को रद्द किया जाए, दोबारा होना चाहिए चुनाव।
इसके लिए तो लिख चुके हैं सर पहले भी।
आ, पहले भी लिख चुके हैं, मैं आपके माध्यम से भी मांग कर रहा हूं कि जिस तरीके से प्रशासन ने और शासन ने और भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने बेईमानी की है, चुनाव दोबारा होना चाहिए।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना अखिलेश यादव को, जो कि समाजवादी पार्टी के मुखिया हैं, और उन्होंने अपनी बातें कही और कहा कि जनता ने रामपुर की आशीर्वाद दिया है और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि रामपुर के चुनाव दोबारा होने चाहिए। कैमरामैन नामिश के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, इटावा।